हेलो किडोज, आज हम करेंगे class 4 Maths Olympiad की ये worksheet. Let's get started. Question number 1, find the place value of 7 in the numeral which is 44 crore 26 lakh 53,656 more than 2 crore 49 lakh 85,203। क्या करना है इस क्वेश्चन में? हमें 7 की प्लेस वैल्यू बतानी है उस नंबर में जो नंबर इससे इतना ज़्यादा है। तो पहले हम 44 करोड़ 26 लाख 53,656 में 2 करोड़ 49 लाख 85,203 को ऐड करेंगे, जो नंबर आएगा उसमें 7 की प्लेस वैल्यू बतानी है। तो ऐड करो और आंसर आया 46 करोड़ 76 लाख 38,859। अब 7 की प्लेस वैल्यू पे जाओ, ones tens hundred thousand ten thousand lakh ten lakh, तो 7 की प्लेस वैल्यू है यहाँ पे 70 lakh, which is option A. Question number 2, look at the following table. यहाँ पे आर्टिकल्स के नाम दिए हैं और इधर उनके प्राइस दिए हैं और क्वेश्चन में पूछा है Arvind buy 7 chair, 5 table and some fans. He had paid total rupees 10,972. How many fans did Arvind buy? ठीक है, क्वेश्चन में बोला है अरविंद ने 7 चेयर खरीदी, एक चेयर थी 546 रुपीज़ की, तो 7 चेयर की कॉस्ट कितनी हो जाएगी, मल्टीप्लाई कर दो, ये आ गया 3822 रुपीज़। दूसरा बोला है उसने 5 टेबल खरीदे, टेबल की कॉस्ट है 890 रुपीज़, अब इसको 5 से मल्टीप्लाई कर दो तो यहाँ आ गया 4450 रुपीज़। और उसने कुछ फ़ैन लिए और टोटल प्राइस जो पे किया वो था 10,972। अब कितने फ़ैन लिए ये कैसे पता चलेगा? टोटल प्राइस जो है 10,972 में से अगर हम टेबल और चेयर की कॉस्ट को माइनस कर देते हैं तो हमें फ़ैन की कॉस्ट पता चल जाएगी। तो पहले फ़ैन की कॉस्ट निकालते हैं। टेबल और चेयर की कॉस्ट को प्लस करो, 4450 प्लस 3822, ये आया 8272। और इसको टोटल कॉस्ट 10,972 में से माइनस कर दो, अभी आ गया 2700। 2700 जो है वो हुई फ़ैन की कॉस्ट। अगर एक फ़ैन की कॉस्ट 450 रुपीज़ है तो 2700 में कितने फ़ैन आएंगे, इसको हम डिवाइड कर देंगे और आंसर आया 6। तो अरविंद ने 6 पंखे खरीदे। Question number 3, is there any pair of like fraction in the following figure? ये सर्कल के अंदर हमको फ्रैक्शंस दिए हुए हैं और पूछा इसमें कोई भी लाइक फ्रैक्शन है। लाइक फ्रैक्शन वो होता है जब कोई भी दो फ्रैक्शंस का डिनोमिनेटर सेम है, नीचे वाला डिनोमिनेटर सेम है तो वो लाइक फ्रैक्शन होता है। अब यहाँ पे फ्रैक्शन देखो, एक है 1/2, ठीक है, 3/4, ठीक है। फिर है 56 बाई 45, क्या ये दोनों किसी भी एक टेबल में आते हैं? तो हम इसको सिंप्लीफाई करते, पर नहीं आते। फिर है 12 बाई 21, अब 12 और 21 किसी एक टेबल में आते हैं? हाँ, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन। इलेवन बाई टेन, ये भी किसी एक टेबल में नहीं आते, ये भी सिंप्लीफाई नहीं होगा। थर्टीन बाई ट्वेल्व, ये भी सिंप्लीफाई नहीं होगा। एट बाई नाइन, ये भी किसी एक टेबल में नहीं आते, और एट बाई फिफ्टीन, ये भी एक टेबल में नहीं आते। तो हमने सारे फ्रैक्शंस को सिंप्लीफाई करके लिख लिया, लेकिन किसी का भी डिनोमिनेटर सेम दिख रहा है आपको? नहीं। तो इन फ्रैक्शंस में कोई भी लाइक फ्रैक्शन नहीं है क्योंकि किसी का भी डिनोमिनेटर सेम नहीं है। Question number 4, A B C D is a quadrilateral. A B is 2 centimetre more than B C, B C is 5 centimetre less than C D, C D is 1 centimetre less than A D. If A D is equal to 11 centimetre, find the perimeter of the quadrilateral. अब हमको ये फिगर दी हुई है ना, और इससे रिलेटेड चीज़ें हमें दी हुई है और हमसे बोला इसका पेरीमीटर हमको निकालना है। सबसे पहले क्वाड्रिलेटरल होता है जिसमें 4 एंगल, 4 साइड और 4 वर्टिसेस हो, तो ये क्वाड्रिलेटरल फिगर है। अब देखो क्वेश्चन में हमें क्या दिया है, A B is 2 centimetre more than B C, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं A B is equal to B C plus 2, ठीक है। सेकेंड बोला है B C is 5 centimetre less than C D, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं B C is equal to C D minus five, five centimetre कम है। फिर उसके बाद बोला है C D is 1 centimetre less than A D, तो हम लिख सकते हैं C D is equal to A D minus 1, क्योंकि उससे 1 सेंटीमीटर कम है। फिर बोला है if A D is equal to 11 centimetre, A D अगर 11 है तो अब देखो ए डी से हम सी डी निकाल सकते हैं, क्योंकि सी डी बोला है ए डी से एक कम है, तो 11 में से 1 माइनस कर दो, सी डी आ गया 10 सेंटीमीटर। अब सी डी पता चल गया तो हम बी सी निकाल सकते हैं। बी सी बोला था सी डी से 5 कम है, तो सी डी 10 माइनस 5, अब हमें बी सी पता चल गया 5। अब बी सी पता चल गया तो ए बी तो ईजी है, क्योंकि वो तो बी सी प्लस 2 था, तो 5 प्लस 2 7। तो अब हमें पेरीमीटर निकालना है, मतलब चारों साइड को प्लस कर दो, 7 plus 5 plus 10 plus 11, 33 centimetre. Question number 5, look at the following figure. X is 1.5 times of Y, perimeter of the triangle is 12 centimetre, find the value of X. ये जो हमको ट्राइंगल दिया है इक्विलेटरल ट्राइंगल है और इसका पेरीमीटर बोला है 12 सेंटीमीटर है, एक्स की वैल्यू हमको निकालनी है। पेरीमीटर मतलब सम ऑफ साइड्स, और इक्विलेटरल ट्राइंगल है तो तीनों साइड बराबर होंगी, A B equal to B C is equal to C A, तीनों साइड बराबर होने वाली है। तो अब पेरीमीटर का फॉर्मूला लिखो, तीनों साइड्स को प्लस करो, A B plus B C plus C A is equal to 12 centimetre. अब हम ए बी, इधर भी ए बी लिख सकते हैं क्योंकि बराबर है, और इधर भी ए बी लिख सकते हैं, तो three A B is equal to 12, A B हो जाएगा 12 डिवाइड बाई 3, 4 सेंटीमीटर। एक साइड 4 सेंटीमीटर पता चल गई। अगर एक साइड 4 है तो तीनों साइड 4 होंगी, लेकिन हमसे तो ये वर्टिकल वाला हाइट पूछा है, एक्स कितना होगा। लेकिन क्वेश्चन में बोला था एक्स क्या है, 1.5 टाइम्स ऑफ वाई, जो बेस है उसका 1.5 टाइम है। बेस अभी हमने निकाला था 4 सेंटीमीटर, 4 को 1.5 से मल्टीप्लाई करो, ये आ गया 6.0, 6 सेंटीमीटर होगी इसकी हाइट, एक्स की वैल्यू होगी 6 centimetre. Question number 6, Arjun draw figure with 4 corners and 4 equal lines, which could be the figure he draw. बहुत ही सिंपल है, 4 लाइन होंगी फिगर में और 4 कॉर्नर्स हैं, तो कौन सा फिगर है जिसमें 4 लाइन है और 4 कॉर्नर हैं? पहले वाले में देखो 1 2 3 4 5 6 7 लाइंस, नो, 1 2 3 4 5 6 लाइंस, ये भी नहीं। थर्ड वाले में 5 लाइंस, ये भी नहीं। फोर्थ वाले में देखो 4 लाइन है, इक्वल लाइंस हैं और 4 कॉर्नर है, तो option D is the answer. Question number 7, how many stars are there which lie in both square and circle. ये जो फिगर दी है इसमें देखो स्क्वायर के अंदर 3 स्टार हैं और सर्कल के अंदर 5 स्टार हैं। पूछा है क्वेश्चन में दोनों के अंदर कितने स्टार हैं, तो दोनों के स्टार्स को ऐड नहीं करना, दोनों में जो कॉमन है, कॉमन क्या है, ये वाला पार्ट, सिर्फ एक स्टार है जो दोनों के अंदर आ रहा है, तो option A 1। Question number 8, find the measure of the angle A B C. ये जो फिगर है इसमें हमें एंगल ए बी सी मतलब एंगल बी बताना है। एंगल ए दिया है 80 डिग्री, डी दिया है 70 डिग्री और सी दिया है 100 डिग्री। इस फिगर के चारों एंगल का सम होना चाहिए 360 डिग्री। तीन एंगल्स हमको दिए हैं तो इन तीनों को प्लस करो, ये आया 250 डिग्री और 360 टोटल में से 250 को माइनस कर देंगे तो एंगल बी हमको पता चल गया 110 degree. Question number 9, identify the incorrect Roman numeral. ये जो चार रोमन न्यूमरल दिए हैं इनमें से गलत कौन सा ये बताना है। ए देखो, एक्स का मतलब होता है 10, वन एक्स का मतलब होता है 9, तो ये हो गया 19, 1 के बाद इन्होंने 9 लगाया 19, ये करेक्ट है। बी देखो, टू एक्स का मतलब हो गया 20 और वन वी का मतलब होता है 4, तो ये हो गया 24। डी देखो, एक्स का मतलब होता है 10, वी का मतलब होता है 5, 10 प्लस 5 ये हो गया 15, ये भी करेक्ट है। सी देखो, वन एक्स, वन एक्स का मतलब होता है 9 और वन वी इसका मतलब होता है 4, तो 94 हम ऐसे तो नहीं लिखते, ये तो गलत है, तो C is the incorrect one. Question number 10, if mango plus mango plus mango plus mango is equal to 764, then find the value of 300 minus mango.
अगर चार मैंगो को प्लस करके 764 आ रहा है तो पहले एक मैंगो की वैल्यू निकालो, 764 को 4 से डिवाइड करो, ये आया 191। एक मैंगो की वैल्यू 191। क्वेश्चन में पूछा है 300 माइनस 1 मैंगो, 300 में से 191 को माइनस करो, आंसर आ गया 109। क्वेश्चन नंबर 11 ऑनवर्ड्स हम करेंगे अपने अगले वीडियो में। अगले वीडियो का लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। And if you find this video useful, like, share, subscribe. Bye bye.